हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे फ्रेंड, और मैं भी यहाँ पर ठीक हूँ। स्वागत करती हूँ आप सबका आपकी YouTube channel life of sincere housewife में फ्रेंड्स। सो और फ्रेंड्स, आज मैं एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ जो बहुत ही झटपट बनकर तैयार होती है और घर में ही पूरा आइटम हमें मिलता है, कुछ भी ऐसा लेने नहीं जाना होता। जो हमारे किचन में पड़ी हुई होती हैं चीज़ें, उन्हीं से आज संडे स्पेशल मैं कुछ बना रही हूँ और ट्राई की हूँ। सो मतलब आप भी बनाइए अपने घर में फ्रेंड्स, ये बहुत ही लाजवाब रेसिपी है। तो यहाँ पर मैंने किया है, सूजी को मैंने रात को भिगो दिया था ओवरनाइट के लिए और मैं उसको कर रही हूँ ग्राइंड, मतलब उसको बिल्कुल बारीक करना है। या तो आप सूजी को ना पहले ही ग्राइंड करके भिगोएं या फिर भींगने के बाद, मतलब जब फूल जाए बढ़िया तो आप उसे ग्राइंड कर लें। तो मैंने यहाँ मैसर के उससे मैश कर दिया है और उसके बाद मैंने डाला है इसमें अजीनोमोटो थोड़ा सा, और अजीनोमोटो स्किप कर सकते हैं फ्रेंड्स, कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर मैंने लिया है भर के डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पर लिया है मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट। फ्रेंड्स, अगर जिंजर गार्लिक का पेस्ट है तो तो बहुत बढ़िया है, नहीं है तो कोई बात नहीं फ्रेंड्स। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ना गार्लिक चलती है, जिंजर नहीं। सो मेरे पास पेस्ट पड़ा था तो मैंने यूज कर लिया और यहाँ पर दो मिर्च मैं डाल रही हूँ। अब ये ना लाल मिर्च पाउडर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट जो था और दो लाल हरी मिर्च जो मैंने ली है, इन सबको मैं ए डालूँगी इसमें जार में और इसमें डालूँगी थोड़ा सा मैं वही जो था सूजी का घोल और इसको मैं अच्छे से कर लूँगी ग्राइंड। इसको मुझको अच्छा एक ना कलरफुल तैयार करना है पेस्ट। कलरफुल मतलब रेड कलर का, कलरफुल नहीं सॉरी फ्रेंड्स, रेड कलर का। और ये मैंने दिखाया जो ना कड़ी पत्ते, ये मैं पार्क से मेरे बेटे को बोली थी तोड़ लाना, वो ले के आया था और इसको मैंने ग्राइंड कर लिया फ्रेंड्स। आप देखिए इसमें मैंने ना घोल में दो नींबू भी डाला है, मतलब पूरे सूजी के घोल में मैंने शुरू में ही डाल दिया था दो नींबू। आप इसमें खटाई कुछ भी यूज कर सकते हैं, छाछ है, दही है और विनेगर है या नींबू है, कुछ भी यूज कर लें फ्रेंड्स। थोड़ा सा छाछ इसमें खटाई डालना ज़रूरी है, जैसे हम डोसे वगैरह के बैटर में डालते हैं। और ये बैटर बना के कर लें तैयार। उसके बाद इसमें मैं एक पैकेट इनो यूज कर रही हूँ फ्रेंड्स, तो वो पैकेट का इनो इनो ना मैं डाल रही हूँ। थोड़ा सा पानी इसमें डाला मैंने ताकि अच्छे से झाग बन जाए। और हाँ फ्रेंड्स, इनो डालने के बाद ना हम कभी मतलब दूसरे साइड में नहीं घुमाते, जिस राउंड में मैंने घुमाना स्टार्ट कर दिया, आप किसी चीज़ से इसे मैश करते हैं, कलछी है मैं और हैंड ब्लेंडर है, कुछ भी मतलब किसी चीज़ से मैश कर सकते हैं, चम्मच है कुछ भी। सो मैंने इसको जिस चीज़ से मैश कर रही हूँ ना तो एक ही साइड में घुमा रही हूँ, उल्टा नहीं बोलते हैं घुमाना चाहिए। और इसको मैंने ऐसे मिक्स कर लिया है। अब मैं कटोरियों में कर रही हूँ ग्रेस फ्रेंड्स तो आप इस तरह फ्लैट बर्तन ले लें। मैंने बच्चों की टिफ़िन यूज कर ली है यहाँ पे और इस तरह आप फ्लैट बर्तन ले लें फ्रेंड्स। बन तो कटोरियों में जाता है पर साइज़ उतना अच्छा नहीं बनता है, मतलब थोड़ा सा कटोरियाँ नीचे से मतलब सकरी ऊपर चौड़ी होती है ना तो उतना अच्छा लुक नहीं आता है, बट टेस्ट तो वही रहता है लुक से क्या वो है फ्रेंड्स। सो मैंने इसको कर लिया है बढ़िया अच्छे से ग्रीस, और ग्रीस करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए मैं इस बैटर को एक बराबर क्वांटिटी में तीनों में रख लूँगी। और उसके बाद ये मैं ना थोड़ा सा मेज़रमेंट का ध्यान रखना है कि हमें किस हिसाब से रखना है, क्योंकि हमें इसमें थ्री लेयर का बनाना है तो उसके लिए स्पेस छोड़ना है हमें। सो हमने इसमें देखिए एक कलछी और थोड़ा सा और मैंने लिया है, नहीं नहीं दो कलछी और ये थोड़ा सा और लिया है मैंने, उसको मैंने तीनों को रख दिया है यहाँ पर। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में पहले ही रख दिया था पानी, वीडियो के शुरू में आपने देखा होगा। सो पानी अच्छे से खौल रहा है और यहाँ पर मैंने स्टीम करने के लिए इस कढ़ाई में तीनों कटोरियाँ इस तरह से रख दी है और अब इसको मैं कर दूँगी, ढक दूँगी, अच्छे से कवर कर दूँगी। और ये देखिए इसको मैंने जो इसमें मैंने लगा दिया है दस मिनट का टाइमर, और जो मैंने इधर रखा था यहाँ पर मैंने रखा है कड़ी पत्ता और ये कैबेज का पत्ता है, ये मैं यूज करूँगी इसमें। और दूसरे साइड में मैं इधर मिला रही हूँ इनो, जो मैंने घोल रेड वाला पेस्ट तैयार किया था लाल मिर्च और जिंजर गार्लिक का, तो इसमें मैं भी इनो डाल दूँगी। इनो डाल के इसको मैं एक बार मिक्स कर दूँगी फ्रेंड्स। और मिक्स करने के बाद ये हो चुके हैं तीन मिनट इधर, और तीन मिनट में ये पक चुका है एक बार जितना मेरे को पकाना था। उसके बाद मैं क्या करूँगी फ्रेंड्स, इसमें रेड वाला पेस्ट तीनों में अच्छे से कवर कर दूँगी। पहले मैं चेक कर रही हूँ कि अच्छे से वो पका है नहीं, वो अच्छे से एकदम से परफेक्ट जितना मेरे को चाहिए वैसे तैयार हो गया है। और आप अपने घर में ज़रूर ये ट्राई करें फ्रेंड्स। और ये देखिए कि मैंने तीन मिनट बताया है, पता नहीं तीन से चार मिनट भी आप लोगों को लग सकते हैं या उससे भी जल्दी हो जाए। मेरा जो है ना स्टीम करने का तरीका वो इस तरह से है, मतलब कढ़ाई में कर रही हूँ और थोड़ा थोड़ा इससे स्टीम बाहर भी निकल रही होगी, पता नहीं। तो मेरे को तब भी तीन मिनट लगा है। अब मैं इसको एकदम से एक एक कलछी, एक कलछी थोड़ी मेरी बड़ी है तो मैं एक ही एक कलछी डाली हूँ। तो ये दूसरी लेयर का मैंने डाल दिया है इसमें रेड वाला और पेस्ट, और इसको मैंने कर दिया है कवर अच्छे से। और ये देखिए अब ये हो गए हैं पाँच मिनट, मतलब पाँच मिनट टोटल हुआ, तीन और दो, पाँच मिनट हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, ये जो है तीसरी लेयर का मैं इसमें यूज करूँगी फ्रेंड्स। तीसरी लेयर इसमें मैं फिर से वाइट वाली यूज करूँगी। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा मैं, मैं मेरे को रखना है उसको खाली, क्योंकि ये फूल के ऊपर आएंगे और पूरा भर जाएंगे, इसलिए मेरे को अभी खाली रखना है। और फ्रेंड्स उसके बाद ना इसको अपने हिसाब से पकाना है, थोड़ा सा इसको देख लेना है, क्योंकि अब ये ऊपर वाली लेयर को पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। और ये यहाँ पर आप देखिए मैंने फिर से ना ये सब करते हुए मेरे को थोड़ा टाइम लग गया था, मैंने फिर से उसको टाइम को सेट कर दिया, दस मिनट कर दिया था, ये नौ हो गया है। और ये अच्छे से बढ़िया पक्के हो गए हैं फ्रेंड्स रेडी। टोटल पकाने में मुझे पंद्रह मिनट लगे हैं इसको। और इसको अब कर लें आप अच्छे से बढ़िया ठंडा। यहाँ पे मैंने सेकंड बैच रख दिया है, वो यहाँ तक आ गया है मतलब पक के। और इसको बढ़िया से मैंने कर लिया है ठंडा। अब चाकू की सहायता से इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा ना चारों तरफ़ से इसको निकाल देंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत ही ईजिली ये निकल जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ इसको। आप एक बार चाकू से ना चारों तरफ़ कटोरी में इसे घुमा दीजिए और उसके बाद बहुत ही अच्छे तरीके से निकल जाते हैं। पता नहीं आप लोग भी ट्राई किए होंगे अपने घर में, ऐसे तो सभी मतलब कुछ ना कुछ बनाते ही रहते हैं फ्रेंड्स। तो बस ऐसे ही मैं भी सोची कुछ बनाऊँ, आज संडे था। बट ये रेसिपी तो मैंने बहुत बार ट्राई की है, पर मम्मा भी आई हुई थी तो मैंने सोचा बना के उनको भी थोड़ा खिलाती हूँ, क्योंकि उनको, उनके सामने अभी मैंने नहीं बनाया था। तो मैंने इसलिए बनाया स्पेशल उनके लिए भी, और थोड़ा सा उनको ना तीखा वगैरह खाना है मना, सो उसका मैं ख्याल ज़रूर रखूँगी। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा स्पंजी बना है और लेयर बिल्कुल बराबर है। और ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ थोड़ा, ये देखिए कितना अच्छा स्पंजी बना है एकदम से। और फ्रेंड्स जब मज़ा ही आ जाता है कुछ जब अपने हाथ से इतना अच्छा आदमी बना के ना बच्चों को, हस्बैंड को, घर वालों को सबको खिलाए तो सब खुश हो जाते हैं बिल्कुल। और मैं बना रही थी और सब वेट कर रहे थे कि नाश्ता कितना जल्दी आए फटाफट, और मैं लगी हुई थी। फिर यहाँ पर मैंने डाला उसी कढ़ाई में बटर, मैंने वही कढ़ाई यूज की। <clears throat> मेरे पास पैन था पर मैंने नहीं यूज किया, मैंने सोचा कोई बात नहीं, संडे है तो थोड़ा मेरे लिए भी वक्त निकले, बर्तन जितना कम हो तो। सो मैंने इसको इसमें बटर में कर दिया है फ्राई, और इसको ऐसे आप घुमाते रहें ताकि जले ना मतलब। और उसके बाद मैंने इसको दोनों साइड बहुत ही अच्छे से फ्रेंड्स सेंक लिया है। आप देखिए वीडियो में आगे। और मैं ज़रूर कहूँगी फ्रेंड्स आप लोगों के ये भी रेसिपी आप अपने घर पे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैं इसमें लगा रही हूँ दूसरे साइड में भी बटर, और बटर लगा के इसको दूसरे साइड भी मैं अच्छे से सेंक लूँगी। इसको मैंने दिया है यहाँ पर पलट, और उसके बाद दूसरे साइड अच्छे से ऐसे ही मैं सेंक लूँगी। सो फ्रेंड्स यहाँ सेंकने के बाद इसको ना मैं अब करूँगी इसकी प्लेटिंग। और ये इतना टेस्टी, इतना लाजवाब है फ्रेंड्स कि मैं ना बिल्कुल रुक नहीं पा रही हूँ। बनाते बनाते लग रहा है बस कितना जल्दी बन जाए।
इसको मैंने क्या किया फ्रेंड्स, कढ़ाई से निकाल लिया है बाहर और दूसरे बैच का जो रखा था, ये देखिए थोड़ा सा बेटा मेरा बोला तोड़ के देखूँ ज़रा कैसे है। और इसको ना मैं अब दूसरे बैच का भी सेंक रही हूँ यहाँ पर। सेंकने के बाद फ्रेंड्स दूसरे वाले का मैं करूँगी प्लेटिंग, मतलब जो पहले वाला मैंने सेका था। पत्ता गोभी का मैंने यहाँ पर किया है यूज, हो तो यूज कर लीजिए, ना हो तो उसको मार्केट लेने ना जाएं। पत्ता गोभी इतना वो नहीं है, पर मेरे पास पड़ी थी तो मैंने सोचा इसी बहाने थोड़ा बच्चों के पेट में सब्ज़ी भी चली जाएगी ये वाली। सो मैंने इस तरह बनाया है इसे और इसको बहुत ही ईजिली ये कट जाते हैं। सो मैंने इसको ऐसे काट दिया है फ्रेंड्स। और इसमें अब मैं क्या करूँगी, पत्ता गोभी ऐड करूँगी और उसके बाद अगर ग्रीन रेड चिली सॉस हो तो वो आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने अभी नॉर्मल सॉस यूज कर रही हूँ, जो टोमेटो केचप आता है वो मैंने। उसके बाद मैंने इसमें फ़न फूड डाला है, ये फ़न फूड है फ्रेंड्स। और ये देखिए ये फ़न फूड डाला है। और तीसरे बर्गर में मैंने कुछ भी नहीं डाला है। इसमें अब मैं मिला रही हूँ थोड़ा सा मैगी मसाला और दोनों में। उसके बाद मैंने जो शेजवान वो आता है ना फ्राइड राइस मसाला, उसको मैंने थोड़ा सा यहाँ पर यूज कर लिया है, डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने इसमें काला नमक डाला है फ्रेंड्स, और कुछ भी ज़्यादा नहीं डाला है मैंने। तो ये सब चीज़ें तो अपने घर में होती हैं, अपने किचन में पड़ी ही होती हैं, क्योंकि हम ना कुछ ना कुछ कभी ना कभी बनाते रहते हैं तो इन सब चीज़ों की ज़रूरत रहती है। सो अब ये देखिए मैंने नमक डाल के इसको कर दिया है कवर। कवर करने के बाद मैं मम्मी वाला साइड में रख दूँगी, क्योंकि उनका ना उनको तीखा नहीं देना है। सो जितना तीखा मैंने उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट और मिर्च डाला है सेंटर में, उतना ही उनको दूँगी। और इसमें अब क्या कर रही हूँ मैं, रेड चिली सॉस जो था उससे मैं थोड़ा सा इसको डेकोरेट भी कर रही हूँ और उसका टे, टेस्ट भी इसमें आ जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस मैं इसमें डालूँगी फ्रेंड्स, और फिर उसके बाद में लगाऊंगी मैं तड़का। अभी मैं यहाँ तीन ही प्लेटिंग कर रही हूँ और अभी तो दो फ्राई हो रहे हैं। मैंने सिम करके कढ़ाई में छोड़ दिया है तो फ्राइड हो रहे हैं। सो मैं इस तरह आप लोगों को प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। और मेरी वीडियो ज़रा सी भी आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और हाँ फ्रेंड्स, जो न्यू हैं वो सब्सक्राइब करना हमारे वीडियो को। और यहाँ पर मैं लगा रही हूँ तड़का। तड़का मैंने घी का लगाया है और मतलब बटर का ही इसमें डाला है मैं, मैंने जीरा। और अगर बटर ना हो तो आप घी का तड़का लगा सकते हैं। और उसमें मैंने डाला है जीरा। जीरे के बाद ये मैंने डाला है कढ़ी पत्ता और उसको मैं इसमें ऊपर से एक थोड़ा सा इसमें डाल दूँगी।
और उसके बाद ये लाजवाब और टेस्टी नाश्ता हो गया है रेडी। सो फ्रेंड्स, आइए और आप भी इंजॉय कीजिए और इस नाश्ते का मज़ा लीजिए। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी यूनिक ये नाश्ता झटपट घर पे बन जाता है, तैयार हो जाता है और ये संडे स्पेशल नाश्ता है। या आप इस तरह खा सकते हैं या आप फ्राइड करके खा सकते हैं। आप इसे किसी भी तरह से इंजॉय कर सकते हैं। Thank you.